हेलो फ्रेंड, हम लोग some basic concept of chemistry को पढ़ रहे हैं। उसमें अपन ने बहुत सारा, आप मेरे प्लेलिस्ट में जाओगे तो अभी तक आपको चार वीडियोस मिल जाएँगे। मैंने प्योर एनसीईआरटी को कवर किया और जितना रिक्वायरमेंट होता है उतना बताया आपको। तो आज अपन बात कर रहे हैं क्वालिटेटिव एनालिसिस की। Qualitative analysis दो तरह का एनालिसिस होता है, एक होता है क्वांटिटेटिव और एक होता है क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव का मतलब है अपने को पता लगाना है कि कोई कंपाउंड दिया अपने को, उसमें कौन कौन है, कौन कौन है, ठीक है। और क्वांटिटेटिव का मतलब होता है कितना है। जैसे कि अपने को कोई पाउडर दे दिया, या फिर मतलब पाउडर मतलब कि आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड का मिक्सर दे दिया या सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड दे दिया, और उसको में पता करना है कि उसमें क्या क्या है, तो जो अपन यूज़ करेंगे मेथड उसको बोलेंगे Qualitative analysis. तो अपने पास में एनसीईआरटी में तीन चीज़ें दी हुई है। एक कॉपर ऑक्साइड के साथ में हीट करते हैं, तब कार्बन और हाइड्रोजन का टेस्ट है ये, मतलब कि कॉपर ऑक्साइड का टेस्ट अगर पॉजिटिव आता है इसका मतलब कि वहाँ पे कार्बन और हाइड्रोजन है, और कार्बन और हाइड्रोजन है इसका मतलब कि वो ऑर्गेनिक कंपाउंड है। जब आप मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, अगर वो बीएससी कर रहा है या फिर केमिस्ट्री में कोई काम कर रहा है, मतलब केमिस्ट्री का स्टडी कर रहा है, तो उसको है ना, और पहले कंपाउंड एनालिसिस का नाम का कोई टेस्ट होता है, तो उसमें क्या करते हैं, उसको कंपाउंड देते हैं, तो वो बच्चा क्या करेगा, सिंपल पहले उसको ले जा करके कॉपर ऑक्साइड के साथ हीट करेगा। अगर ये टेस्ट पॉजिटिव आता है तो वो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है, और नहीं आता तो वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड होता है। तो फिर वो ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक के अकॉर्डिंग उसकी रिएक्शंस करवाता है आगे। अगर ऑर्गेनिक है तो फिर उसको जला के देखता है, धुएँ के साथ जलता है तो एरोमेटिक है, बिना धुएँ के साथ जलता है तो नॉन एरोमेटिक है। तो ऐसे आगे टेस्ट फर्दर चलते रहते हैं, फिर ग्रुप के टेस्ट चलते हैं, तो उसमें पता लगाता है कि कौन सा है, ठीक है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो हैं अपन उन्हीं की बात कर रहे हैं, तो अपन सीधा कॉपर ऑक्साइड का साथ में टेस्ट करेंगे, कॉपर ऑक्साइड सी यू ओ के साथ में टेस्ट टेस्ट करेंगे, अभी पढ़ेंगे इसको। और उसके अलावा लेसांजे टेस्ट करते हैं। लेसांजे टेस्ट कौन कौन से एलिमेंट के लिए होता है? नाइट्रोजन के लिए होता है, सल्फर के लिए होता है और हेलोजन के लिए होता है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आता है किस किस के लिए होता है। उसके अलावा फॉस्फोरस के लिए अलग से टेस्ट होता है। तीन टेस्ट है अपने पास में, ओके। तो तीनों पढ़ते पहले। पहला टेस्ट है लेसांजे टेस्ट। लेसांजे पहले होता है कि अपन साथ समझते हैं इस डायग्राम से। मुझे कोई केमिकल दिया हुआ था, मान लीजिए कि ये जो डार्क ब्लैक है ये मेरे पास कोई केमिकल है ये। अब इसको मैं क्या करूँगा, एक पतली सी ट्यूब होती है कैपिलरी टाइप की, ठीक है, उसके अंदर मैं इसको डाल दूंगा मैं, ठीक है। डाल करके इसका मुंह पैक कर दूंगा मैं, मतलब कांच है तो कांच का मुंह पैक करना आसान होता है, गर्म करो तो मुंह पैक हो जाएगा। मुंह पैक करने के बाद में इसको हीट करेंगे अपन, हीट करेंगे क्या किया अपन ने, तो हल्का सा मैं एक चीज़ बताना भूल गया आपको कि पहले अपन ने लिया ये वाला केमिकल, ओके, और केमिकल के साथ में मिला दिया एक सोडियम का टुकड़ा, सोडियम मेटल, ठीक है, एक छोटा सा टुकड़ा मिलाएँगे, फिर उसको, ये तो अपने पास में कंपाउंड है, कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, और उसके साथ मिला दिया सोडियम का टुकड़ा, फिर इसका मुंह बंद कर दिया और फिर उसको हीट मतलब गर्म किया, ये गर्म कर रहे हैं, देखिए ये सोडियम का टुकड़ा है और ये बीच में डॉट डॉट जो है वो पाउडर है, तो इसको हीट कर रहे हैं। हीट करने के बाद ये एकदम रेड हो जाएगी, गर्म हो जाएगी, पूरी लाल हो जाएगी एकदम से तप करके, और ये सोडियम उससे रिएक्शन कर चुका होता। फिर उस ट्यूब को एक बीकर के अंदर में ले जा करके सीधा टेस्ट ट्यूब से उसको फेंक देते हैं। बी पानी डिस्टिल वाटर से भरा होता है बीकर, और उस बीकर में इस पर फोड़ देते हैं, ठीक है। फोड़ा तो ये टेस्ट ट्यूब टूट जाएगी, नहीं टूटी तो ये डंडा मारो और उससे तोड़ दो उसको, तोड़ दिया। उसके बाद में उसको छान करके उबाल दो और बाद में दस पंद्रह मिनट के लिए रख दो, बाद में फिल्टर करके रख दो। तो अब जो ये बना है इसको बोलते हैं सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट, ठीक है, या ले, लेसांजे एक्सट्रैक्ट। तो सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट कैसे बनाया? सिंपल एक ट्यूब ली, उसके अंदर कंपाउंड डाला, सोडियम का टुकड़ा दिया, उसका मुंह बंद किया, उसको गर्म किया, गर्म करके गर्म किया तो वो मतलब बहुत हीट हो गई, बहुत जैसी हीट हुई उसको ले जा करके एक डिस्टिल वाटर में फोड़ दिया और उसको छान लिया, तो ये अपने पास में सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट बन गया। अब ये सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट है वो बना है, हो सकता है उस कंपाउंड में नाइट्रोजन हो, हो सकता है उस कंपाउंड में हेलोजन हो, हो सकता है उस कंपाउंड में सल्फर हो, या हो सकता है नाइट्रोजन और सल्फर दोनों हो एक साथ हो, ठीक है। तो अगर सोडियम इसमें नाइट्रोजन है तो देखो सोडियम के साथ में रिएक्शन करके क्या बनेगा, NaCN बनेगा, क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो कार्बन तो होगा ही होगा, तो कार्बन और ये NaCN बनेगा। सल्फर है तो Na2S बनेगा, हेलोजन है तो NaX बनेगा, लाइक NaCl, NaBr, NaI, इस टाइप से। समझ में आ गया इतना? बहुत आसान था, कुछ भी नहीं था। लेसांजे बोला नाइट्रोजन सल्फर किस किस के लिए होता है, पहले ये नाम बताएं। लेसांजे टेस्ट करेंगे। The element present in the compound are converted from the covalent form into the ionic form by the fusion compound. हाँ, इसमें क्या करेंगे, ये सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पहले ऑर्गेनिक था वो, जो नाइट्रोजन था ना मान लीजिए, तो वो ऑर्गेनिक कंपाउंड में था, मान लेते हैं अपने पास में था C six H five N H two, aniline थी। अब ये नाइट्रोजन जो है ना वो कैसा है, ये नाइट्रोजन ऑर्गेनिक है। अब इसको जैसे ही सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट बनाएंगे, लेसा सोडियम लेसांजे लेसांजे एक्सट्रैक्ट बनाएंगे, तो ये नाइट्रोजन है ना ऑर्गेनिक से निकल करके NaCN के साथ आ गया। अब ये NaCN कैसा है, इनऑर्गेनिक, तो टेस्ट अपन इनऑर्गेनिक का करेंगे, इसीलिए ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक में बदला, ये प्रोसेस था पहला। तो समझ में आई बात?
तो ये हो जाएगा, ये सब ऑर्गेनिक थे इस साइड में और ये इस साइड में इनऑर्गेनिक बन गया, इनका इनऑर्गेनिक सॉल्ट बन गया। तो इसके लिए लेसांजे टेस्ट, लेसांजे टेस्ट का उद्देश्य क्या हुआ, ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक में बदलना। चलिए तो अब अपन लेसांजे एक्सट्रैक्ट तो बन गया है, अब इनके टेस्ट करेंगे अपन अलग अलग, ठीक है। पहला टेस्ट अपने पास जो है वो है नाइट्रोजन का टेस्ट। सिंपल, जो ये इस टेस्ट ट्यूब में मैंने ले लिया है वो लेसांजे एक्सट्रैक्ट जो कि यहाँ पर लास्ट में मेरे को बीकर में मिल गया था, इसको मैंने टेस्ट ट्यूब में लिया और फिर इसमें मैं डालूंगा F E S O four का सॉल्यूशन, ठीक है। क्या डालेंगे, आयरन सल्फेट का फॉर्म। पहले क्या लेंगे, आ, बोलता है the sodium fusion extract is boiled with iron sulphate, F E S O four डाल दिया इसमें, फिर इसको हीट करेंगे हल्का सा, हीट किया, हीट करने के बाद में फिर इसके अंदर में डालेंगे ये एसिड, कौन सा acid, H two S O four, H two S O four डालेंगे और फिर देखेंगे कि इसका जो कलर है वो बन जाएगा इस टाइप का पर्सिन ब्लू। और ये एक केमिकल फॉर्मेशन के कारण हुआ है, इसका फॉर्मूला याद रखना आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, F E four F E C N six. जब अपन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनाते हैं तब दो फॉर्मूले आते हैं, एक आता है F E three F E C N six four, यहाँ फोर है, मैं दूसरा पेन यूज़ करूँगा आपको दिखेगा, यहाँ है फोर और थ्री और यहाँ है थ्री और फोर, इसको बोलते हैं प्रशियन ब्लू, ठीक है। ये कोऑर्डिनेशन में भी आता है, आप लोग को याद करना होता, ठीक है, आया हुआ क्वेश्चन है। और ये है turn blue, turn bull blue, ऐसा कुछ ना इसका नाम होता है, मतलब टर्न याद रखते हो तभी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। फोर्टी थ्री वाला होता है पर्सियन ब्लू, ठीक है, तो याद रख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर्मूला, ये वाला, ओके। थर्टी फोर और फोर्टी थ्री में कंफ्यूज नहीं होना, फोर्टी थ्री है तो अपना एनसीईआरटी वाला है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। अपन पढ़ते हैं concentrate sulphuric acid, formation of Prussian blue colour, confirm of presence of nitrogen. Prussian blue आ गया, इसका मतलब कि वहाँ पे नाइट्रोजन था। ये आपको पहले F E C N six बनेगा, उसके बाद में एफ ई के साथ में और हीट होगा तो ये कंपाउंड बन जाएगा। क्या किया, सिंपल सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट लिया, उसमें F E S O four डाला, उसमें H two S O four डाला और कलर आ गया, नाइट्रोजन का टेस्ट हो गया, सिंपल। याद रखना यहाँ हमेशा जब भी अपन नाइट्रोजन का करेंगे, हेलोजन का, किसी का भी टेस्ट करेंगे ना, तो पहले एक केमिकल डालेंगे, फिर उसमें एक एसिड डालेंगे, एक केमिकल डालेंगे, उस एसिड में डालेंगे और उन दोनों में एक कॉमन आयन होना जरूरी है, कॉमन आयन होना जरूरी है। आगे अगले में और बताऊंगा मैं आपको, ये हो गया। चलिए अगला सल्फर का टेस्ट है। सल्फर में कुछ भी नहीं लेना है, ये वही सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट ले लिया, सोडियम Sodium fusion extract S F E, ठीक है, सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट लिया, उसके अंदर अपन डाल रहे हैं लेड एसीटेट। क्या डाला? P B C S three C double O two, lead acetate डाला, ठीक है। और लेड एसीटेट डालने के बाद में एक एसिड डालेंगे। एसिड कौन सा डालेंगे? पहले वहाँ पे जैसे किया था ना वैसे यहीं भी कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे। पहले एक कंपाउंड डाला, वहाँ क्या डाला था? F E S O four डाला था, उसके बाद में क्या डाला था? H two S O four. यहाँ लेड डाला, उसके बाद में लेड एसीटेट डाला, उसके बाद में एसिटिक एसिड डालेंगे। अब आप बोलोगे ये ऐसा क्यों किया? क्योंकि अपन इसमें कॉमन आयन देख रहे हैं, कॉमन आयन होना जरूरी है। यहाँ पे भी एसीटेट कॉमन है, देखिए एसीटेट, लेड एसीटेट, और यहाँ पर डाल रहे हैं, फिर बाद में डाल रहे हैं एसिटिक एसिड, तो एसीटेट कॉमन आयन है। पीछे आप एनसीईआरटी पलट के देखोगे ना पेज, तो उसमें पीछे क्वेश्चन दिए ना, उसमें भी ये क्वेश्चन लिखा है कि ये आप ऐसा क्यों कर रहे हो कि एसिटिक एसिड तो बहुत वीक एसिड है, फिर भी आप एसिटिक एसिड ले रहे हो, यहाँ पे आप एच टू एस ओ फोर भी ले सकते हो, एच सी एल भी ले सकते हो, दूसरा एसिड क्यों नहीं यूज़ ले रहे हो? तो इसका रीज़न है कॉमन आयन इफेक्ट, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपका लेड सल्फेट बनेगा वो ब्लैक बनेगा, तो लेड सल्फेट का कलर भी आपको कई बार पूछ लेता है, तो लेड सल्फेट का कलर, कलर होता है ब्लैक, ओके। इसके अलावा सल्फाइड का दूसरा टेस्ट भी होता है, सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट था, उसके साथ में इस कंपाउंड की रिएक्शन करा लो तो वॉयलेट कलर आता है, ओके। और तीसरा बात है, कभी-कभी अपने पास में नाइट्रोजन भी होता है और सल्फर भी होता है। पहले अपने नाइट्रोजन का टेस्ट किया, सल्फर का किया, और कभी-कभी क्या होता है नाइट्रोजन और सल्फर दोनों होते हैं तो दोनों के टेस्ट सही से नहीं आ पाते, तो उनके लिए जब नाइट्रोजन और सल्फर दोनों होते हैं तब एक अलग से टेस्ट करते हैं, उसमें क्या मिलाते हैं अपन लोग, थायोसाइनेट मिलाते हैं। तो अपने पास में जो प्रोडक्ट मिलता है वो बनता है थायोसाइनेट, और इसका कलर होता है एकदम डार्क रेड, ब्लड जैसा, खून जैसा रेड होता है, ठीक है। तो अगर नाइट्रोजन और सल्फर दोनों हैं तो थायोसाइनेट के साथ में रिएक्शन करवाएंगे तो कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। यहाँ से कोई काम की मतलब नहीं है, आपने जितना बताया उतनी चीज़ें याद रखनी, उससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। अगला है टेस्ट ऑफ हेलोजन, ठीक है। हेलोजन का टेस्ट करेंगे ना, हेलोजन का जो टेस्ट करते हैं उससे पहले अपन लोग क्या करते हैं, इसको ए जी एन ओ थ्री के साथ में बहुत अपन ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन करवाते हैं, इसकी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराने से पहले जो आपका सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट था, सोडियम फ्यूजन, उसको है ना एच एन ओ थ्री के साथ में बहुत टाइम तक रिएक्शन करवाते हैं। ये रिएक्शन क्यों करवाते हैं, ये क्वेश्चन नीट में 2012 या 13 में पूछा हुआ है, आप देखोगे ना अपने मॉड्यूल का एक सेकेंड एक्सरसाइज, तो वहाँ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो क्यों रिएक्शन करवाते हैं, तो इसका वजह पहले बता देता हूँ, फिर अपन पढ़ते हैं। इसकी वजह ये होती है कि आपने पहले नाइट्रोजन का टेस्ट किया, सल्फर का टेस्ट किया, हो सकता है इस कंपाउंड में नाइट्रोजन या सल्फर में से कोई एक पहले से अवेलेबल हो, अगर कोई नाइट्रोजन या सल्फर में से पहले से अवेलेबल है, मान लिया आपका कंपाउंड था उसमें हेलोजन तो है ही है, साथ में नाइट्रोजन है या फिर सल्फर कोई कोई है, अगर वो कोई है तो वो क्या करेंगे, इस हेलोजन का टेस्ट आने ही नहीं देंगे। तो फिर आप जब रिएक्शन कराओगे ना तो नाइट्रोजन का भी पीपीटी बनेगा, सल्फर का भी पीपीटी बनेगा, हेलोजन का भी पीपीटी बनेगा, तो मिक्स पीपीटी बनेगा और आपका टेस्ट कंफर्म होगा ही नहीं। तो आप इसको है ना एच एन ओ थ्री के साथ में बॉईल करोगे अच्छे से, और जब बॉईल करोगे तब ये क्या होगा, वो जो, अ, नाइट्रोजन और सल्फर है वो हट जाएँगे। The sodium fusion extract is activated nitric acid then treated with silver nitrate. पहले AgNO3, बाद में पहले अपन HNO3 के साथ में हीट करेंगे इसको ताकि वो सब हट जाए, बाद में AgNO3 के साथ रिएक्शन कराएँगे। यहाँ पे भी एसिड HNO3 काम में लिया है क्योंकि यहाँ आपको कॉमन आयन दिख रहा होगा, तो कॉमन आयन इफेक्ट तो हमेशा लगेगा इसमें, हर एक में देखा था आपने, पहले में सल्फेट था, दूसरे में एसीटेट था और यहाँ नाइट्रेट है, ठीक है। और अब, अब आपको पता ही है, अगर जैसे ही आप है ना हेलोजन था उसका रिएक्शन AgNO3 से कराओगे तो क्या बनेगा, AgCl है, AgCl का वाइट पीपीटी बनता है, और ब्रोमीन है तो AgNO3 का ब-, बनेगा, AgBr बनेगा, और अगर आयोडीन है तो A G C, A G I बनेगा, AgI का येलो पीपीटी बनेगा। तो आसान आसान से टेस्ट है, कुछ खास है नहीं इसमें, ठीक है। एक तो रीजन था कि लेसांजे के साथ में इसको क्यों गर्म करते हैं, वो डिकम्पोज साइनाइड और सल्फाइड, मतलब नाइट्रोजन का क्या था साइनाइड और सल्फर का क्या था सल्फेट, उनको हटाने के लिए, उनको डिकम्पोज करने के लिए बहुत टाइम तक उसके साथ में बॉईल करते हैं, उसको गर्म करते हैं, ठीक है। कौन सा एसिड, कंसंट्रेट नाइट्रिक एसिड के साथ में गर्म करते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि सल्फर को हटाना है, सल्फाइड के फॉर्म में जो सल्फर है उसको हटा दो, नाइट्रोजन के फॉर्म में जो साइनाइड है उसको हटा दो, हटाने के लिए ये करते हैं। नेक्स्ट टेस्ट जो आता है वो आता है फॉस्फोरस का। ये अलग ही टेस्ट है। कंपाउंड जो होगा उस कंपाउंड को अपन लोग क्या करेंगे, फॉस्फोरस अगर कंपाउंड में है तो उसको अपन लोग हीट करेंगे इसके साथ में, ये दिख रहा है ना N A three P O four, ठीक है, और एच एन ओ थ्री के साथ में, तो अपने पास में कंपाउंड का टेस्ट आ जाएगा। फाइनली जो अपने पास में, अ, अपने को याद रखना है वो याद रखना है अमोनियम फॉस्फोमोलिब्डेट, अमोनियम फॉस्फोमोलिब्डेट, ये येलो कलर का पीपीटी आता है, बस ये याद रख लो, येलो कलर का पीपीटी आएगा फास्फोरस के टेस्ट में। और फाइनली कौन सा बन रहा है, अमोनियम फॉस्फोमोलिब्डेट, बस इतना याद है, बहुत है, इससे ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। और एच एन ओ थ्री के साथ में इसको हीट करते हैं, बस ये एक तरह का टेस्ट था। उसके बाद पहला टेस्ट अपना जो ऑर्गेनिक है या नहीं है, तो अपने को कोई भी कंपाउंड देगा उसको अपन सबसे पहले क्या करेंगे, कॉपर ऑक्साइड के साथ हीट करेंगे, कॉपर ऑक्साइड डाल देंगे और हीट करेंगे तो सी ओ टू गैस निकलेगी अगर कार्बन है तो। और इस सी ओ टू का आपको पता है ना, सी ओ टू का तो एक ही टेस्ट होता है, वो मिल्की वाला, इसको चूने के पानी में या लाइम वाटर में पास कर दो, लाइम वाटर है और इस सी ओ टू को यहाँ पास कर दो, तो अगर ये बबल्स बन रहे हैं इसका मतलब कि सी ओ टू निकल गई है, ठीक है। और और अगर हाइड उसमें कार्बन है तो ये टेस्ट हो जाएगा। पहले निकलेगी C O two C O two को लाइम वाटर में पास करोगे तो लाइम वाटर में पास करते ही आपके बबल्स बन जाएंगे, तो मतलब C O C O two confirm है, मतलब कार्बन कंफर्म है कंपाउंड में। और अगर जो पानी बनेगा अगर हाइड्रोजन है तो, और उस पानी को आप कॉपर सल्फेट में डाल दोगे तो वो कॉपर सल्फेट ब्लू हो जाता है। ये कॉपर सल्फेट वाइट होता है, ये कॉपर सल्फेट ब्लू हो जाता है, तो इसका मतलब इसमें हाइड्रोजन कंफर्म है। तो ये इनके कंफर्म टेस्ट थे। क्वेश्चन आए हुए करते हैं अपन, 2013 में क्वेश्चन आया है। बस लेसांजे टेस्ट में अपने को पता है क्या था, 43 था, 43 अपन ने याद किया था, है ना। ये 4 और ये 3 याद करना था बस, 43। बोलता है एच एन ओ के थ्री के साथ में, ये देखो 2011 में क्वेश्चन आया था, एच एन ओ थ्री के साथ में क्यों बॉयल करते हैं, क्योंकि अपने को डीकम्पोज करना है, उसको हटाना है, किसको, नाइट्रोजन को और सॉरी सल्फर को और नाइट्रोजन को हटाना है, डीकम्पोज करना है। आया था, ओके। अगला है sodium fusion test, compound of the nitrogen organic compound converted into, अपने किसमें देखा ना, अभी देखा ना एन ए सी, अगर, अ, सोडियम है तो सोडियम और, अ, सल्फर दोनों है तो किसमें बदलेगा, एन ए सी एन में बदलेगा, बदलेगा। तो ये अपना, ये सॉरी ये, ये पूछा कि अगर नाइट्रोजन है तो किसमें बदलेगा, तो एन ए सी एन में बदलेगा। ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक में बदलते हैं अपन लोग, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, ठीक है। ये चीज़ें आपने मैंने कुछ एक्स्ट्रा लिखाई है तो आप एनसीईआरटी में ऐड ऑन कर देना उसको। तो क्या किया अपन ने, सिंपल सोडियम साइनाइड NaCN में बदला है, ठीक है। बोलता है लेसांजे टेस्ट किसके लिए होता है, तो लेसांजे नाइट्रोजन के लिए भी था, सल्फर के लिए भी था, हैलोजन के लिए भी था, all of the above. A blue colouration not obtained when, ठीक है। देखो ammonium hydroxide dissolve in copper sulphate, ये है ना आपका ये वाला इसका टेस्ट था कॉपर सल्फेट वाला, ये ब्लू कलर का थोड़ी होता है, K four F E C N six, blue colour का होता है forty six, K four F E C N six three, ये वाला होगा ब्लू कलर का, इसको पर्शियन ब्लू बोलते हैं। तो मैंने आपको क्वालिटेटिव एनालिसिस बता दिया है। आप मेरी ऑर्गन इसकी जो है ना, मेरा यूट्यूब चैनल है, इसके प्लेलिस्ट में जाना, आपको इस चैप्टर के कम से कम पाँच वीडियोस, इस वीडियो को मिला करके पाँच वीडियोस मिल जाएंगे। लेसन और अब नेक्स्ट मैं लेकर के आऊँगा, ये सारा मैंने करा, मैं करवा चुका हूँ, और नेक्स्ट मैं वीडियो लेकर आऊँगा क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव एनालिसिस पे।